Fastjob Alert को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि पाए सबसे तेज जॉब अलर्ट।
हेलो फ्रेंड्स, और आप देख रहे हैं Fastjob Alert. Bihar Public Service Commission यानी कि bpsc ने Assistant Engineer पद के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की नोटिफिकेशन जारी कर दी है। आइए अब इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में जानते हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 4/5/2020 से स्टार्ट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तिथि जो है 18/5/2020 है। ऑनलाइन के माध्यम से एप्लीकेशन फी भुगतान करने की अंतिम तिथि जो है 25/5/2020 है। ऑनलाइन के माध्यम से एप्लीकेशन सबमिशन की अंतिम तिथि जो है 2/6/2020 है। आयोग कार्यालय में हार्ड कॉपी और रिलेटेड डॉक्यूमेंट प्राप्त करने की अंतिम तिथि जो है 10/6/2020 है। आइए अब एप्लीकेशन फ़ी के बारे में जानते हैं। जनरल या ओबीसी के लिए सात सौ पचास रुपये हैं। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और बिहार के लिए दो सौ रुपये हैं। ऑल फीमेल ऑफ बिहार के लिए दो सौ रुपये है। दिव्यांग के लिए दो सौ रुपये है। एप्लीकेशन फ़ी आप ऑनलाइन के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। आइए अब एज लिमिटेशन के बारे में जानते हैं। एज एज ऑन एक आठ दो हज़ार उन्नीस, मिनिमम एज इक्कीस साल है, मैक्सिमम एज सैंतीस साल है अनरिजर्व मेल के लिए। यदि आप एज में रिलैक्सेशन चाहते हैं तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन देख सकते हैं। कुल पदों की संख्या दो सौ पचपन है। आइए अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में जानते हैं। Assistant Engineer के लिए इंजीनियरिंग डिग्री होना चाहिए रिलेटेड ब्रांच में। यदि आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन से रिलेटेड अत्यधिक जानकारी चाहते हैं तो आप अवश्य नोटिफिकेशन देख सकते हैं। आइए अब पोस्ट वाइज वैकेंसी डिटेल्स के बारे में जानते हैं। पद का नाम Assistant Engineer Civil है। इसके लिए कुल पदों की संख्या एक सौ बानवे है। पद का नाम Assistant Engineer Mechanical है। इसके लिए कुल पदों की संख्या इकसठ है। Assistant Engineer Electrical, इसके लिए कुल पदों की संख्या दो है। यदि आप इस वैकेंसी से रिलेटेड अत्यधिक जानकारी चाहते हैं या ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आज ही विजिट करें W W dot Fastjob Searcher dot com. यहाँ पे आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन भी मिल जाता है, साथ साथ में आपको ऑनलाइन अप्लाई करने का डायरेक्ट लिंक मिल जाता है। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और आने वाले इस प्रकार के जॉब अलर्ट के लिए मेरे चैनल Fastjob Alert को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.